नमस्कार, मैं हूं दिबांजलि मोइत्रा। पिछले कुछ सालों में भारतीय टीम को कई प्रतिभाशाली युवा बल्लेबाज मिले, जिनमें एक नाम मयंक अग्रवाल का भी है। मयंक ने अपनी बल्लेबाजी से सभी को प्रभावित किया और भारतीय टीम में अपनी एक अलग ही जगह बनाई। यही वजह है कि भारत के पूर्व तेज गेंदबाज आशीष नेहरा मयंक अग्रवाल को एक बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं। नेहरा का मानना है कि मयंक ने न्यूजीलैंड दौरे से काफी कुछ सीखा होगा। आशीष नेहरा ने कहा, न्यूजीलैंड खेलने के लिए आसान जगह नहीं है। मेरे अनुभव से बल्लेबाजों के लिए दुनिया में खेलने की सबसे कठिन जगह न्यूजीलैंड है। न्यूजीलैंड में खेलना हमेशा से कठिन रहा है और मुझे यकीन है कि मयंक ने न्यूजीलैंड दौरे से काफी कुछ सीखा होगा। मयंक के लिए ही नहीं, सभी के लिए ये चुनौतीपूर्ण है। उन्होंने वहां प्रदर्शन किया, इसमें कोई शक नहीं। ये उनके करियर का शुरुआती दौर है और आपको सभी खिलाड़ियों को समय देना चाहिए। आशीष नेहरा ने आगे कहा, उन्होंने घरेलू क्रिकेट और India ए के लिए काफी अच्छा प्रदर्शन किया, जिसके बाद उन्हें मौका मिला। वो ऐसे खिलाड़ी नहीं हैं जिन्होंने 1 या 2 साल घरेलू क्रिकेट खेला और अचानक से भारत के लिए खेलने लगे। उन्होंने काफी रन बनाए हैं और मुझे उम्मीद है कि समय के साथ साथ उनका खेल और बेहतर होगा। आपको बता दें कि भारत और न्यूजीलैंड के बीच इस साल की शुरुआत में ही टेस्ट, T20 और वनडे मैचों की सीरीज हुई थी। मयंक अग्रवाल को चोटिल रोहित शर्मा की जगह वनडे में मौका दिया गया था, लेकिन टेस्ट में 67 की औसत से रन बनाने वाले मयंक ने वनडे में अपना खास प्रभाव नहीं छोड़ा और पूरी तरह से फ्लॉप रहे। ऐसे में मयंक को भारतीय टीम में टिकना है तो जबरदस्त प्रदर्शन करना होगा, नहीं तो उनकी जगह लेने के लिए शुभमन गिल, पृथ्वी शॉ जैसे खिलाड़ी तैयार हैं।